डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, ये Class 6 का SST social science book है और ये चैप्टर 1 है, ये Civics चैप्टर का है, ये Civics पार्ट, पार्ट का है। तो यहाँ पे हिस्ट्री और ज्योग्राफी में मैं आप लोगों को दो दो चैप्टर दे चुका हूँ, तो इस चैप्टर को मैं आज दे रहा हूँ। और बेसिकली आप समझिए कि इसको मैं इस चैप्टर के बारे में शॉर्ट में बतलाऊँगा और इसका जो शॉर्ट क्वेश्चन है उसको मैं यहाँ पे सॉल्व कर दूंगा। तो सबसे पहले हम लोग इस चैप्टर को थोड़ा बहुत पढ़कर जानते हैं कि क्या दिया हुआ है, इसके बेसिक चीज़ों को जान लेते हैं। इस चैप्टर का नाम दिया हुआ है Diversity, इसका मतलब होता है विविधता। तो ऑलरेडी हम लोग बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं कि हमारा देश जो है इसमें कई तरह की विभिन्नताएँ हैं। यहाँ पे लोग, अ, अनेक भाषाएँ बोलते हैं, यहाँ का खाना पीना जो है वो डिफरेंट टाइप का खाना पीना है, यहाँ के परंपराएँ जो है, यहाँ के रीति रिवाज और रहन सहन भी है, बहुत सारे लोगों का डिफरेंट डिफरेंट मिलता है। तो इसीलिए हमारा देश जो है विविधताओं से भरा हुआ है। तो ये चैप्टर उसी के विषय में बतला रहा है। तो यहाँ पे फर्स्ट में जो दिया हुआ है कि अपूर्वा, बर्थडे ऑफ अपूर्वा, अपूर्वा का बर्थडे है और उसके घर में बहुत सारे बच्चे आ रहे हैं। उन लोग एक बड़े से बिल्डिंग में रहते हैं और वहाँ डिफरेंट डिफरेंट कल्चर के लोग रहते हैं, अलग-अलग स्टेट के लोग रहते हैं, अलग-अलग धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं। तो वहाँ पे अलग-अलग उसके, जिसके यहाँ अपूर्वा के यहाँ जो बर्थडे है, अपूर्वा का बर्थडे है, तो उसके यहाँ इडली डोसा बन रहा है। तो इडली डोसा बेसिकली हम लोग जानते हैं कि ये साउथ इंडियन फूड है। इसके अलावा चाउमीन हो गया, पिज़्ज़ा, केक, पुडिंग, इस तरह से और कई सारे अलग-अलग तरह के व्यंजन वहाँ पे बन रहे हैं। उसके बाद अनुष्का का पार्टी के बारे में बतलाया जा रहा है, वो कि बंगाली है और उसके यहाँ जो है, अ, ए वैरायटी ऑफ स्वीट्स, तो उन लोग स्वीट्स खाना पसंद करते हैं बंगाली लोग, तो वहाँ पे, अ, स्वीट्स जो है उसके यहाँ परोसा जा रहा है। इस तरह के अलग-अलग बच्चों के यहाँ अलग-अलग तरह की खाने पीने की चीज़ें, उनका बोलने का जो है लैंग्वेज, अलग-अलग लैंग्वेज मिलता है। जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है 140 प्लेट्स है और वहाँ पे इंडिया के अलग-अलग पार्ट्स के लोग रहते हैं, वहाँ पे डिफरेंट लैंग्वेज बोलते हैं। कोई तमिल बोलता है, कोई तेलुगु, कोई मराठा मराठी बोलता है, कोई पंजाबी बोलता है, कोई बंगला बोलता है। इस तरह से तो डिफरेंट पीपल है तो डिफरेंट लैंग्वेज ही बोलेंगे। तो हमारा देश जो है इसमें 29 स्टेट है और 7 यूनियन टेरिटरी, मतलब केंद्र शासित राज्य है। यहाँ पे ये पुराना बुक है, मतलब बुक में जो है बुक पुराना नहीं है, मतलब पहले का छपा हुआ बुक है, इसीलिए इसमें 29 स्टेट्स और 7 यूनियन टेरिटरीज दिया हुआ है। अभी करेंट में जो है 29 की जगह 28 हो गया है और यहाँ, यहाँ से एक कट कर यहाँ बढ़ गया है। जो जम्मू कश्मीर है वो यूनियन टेरिटरी बन गया है, मतलब केंद्र शासित राज्य बन गया है और यहाँ से एक माइनस हो गया है, इस तरह से है। और जो है लगातार बारिश हो रही है और बीच बीच में बारिश आती है जाती है, आप लोगों को बारिश की आवाज़ सुनाई दे रहा होगा, थोड़ा सा डिस्टर्ब होगा इसमें, कोई बात नहीं है, फिर भी हम लोग रुक नहीं सकते हैं। और यहाँ पे आगे दिया हुआ है इस तरह का फीचर जो है, जैसे कि दिल्ली बतला रहा है कि दिल्ली जो है हम लोग का कैपिटल है और वहाँ पे पूरे देश के लोग वहाँ पे आते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कल्चर जो है वहाँ पे देखने को हम लोगों को मिलता है। इस तरह से यहाँ बतलाया जा रहा है बच्चों ने वैरायटी जैसे हम लोग कैसे खोज सकते हैं, तो what were the children wearing in this party, party में उन लोग किस किस तरह के कपड़े पहने हुए हैं, और वैरायटी ऑफ फूड, उसमें किस किस तरह का खाना बना हुआ है, तो इससे भी पता चल सकता है कि वैरायटी कितना सारा है।
बच्चे किस किस तरह का लैंग्वेज बोल रहे हैं, लैंग्वेज से पता चल सकता है। इस तरह का कई सारे चीज़ जो है, तो बहुत सारे चीज़ आप लोगों को यहाँ पे दिखाई देगा, जैसे कि स्पोर्ट्स हो गया, celebration, language, dresses, food habits, इस बहुत सारे चीज़ें जो है डिफरेंट आप लोग को दिखाई देगा। और ये सारे डिफरेंट में भी हमारा देश जो है एक है, इसी को बोलते हैं यूनिटी इन Diversity, मतलब विविधता में अनेकता में एकता, विविधता में एकता, तो वही चीज़ है। उसके बाद यहाँ वन वन करके जो है एक एक करके इसको थोड़ा एक्सप्लेन किया गया है, जैसे रिलीजन ऑफ इंडिया, तो हमारे देश में कई सारे रिलीजन हैं, बहुत सारे धर्म यहाँ पे पाया जाता है और सभी धर्मों को एक साथ सम्मान मिलता है। हिंदू, मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियन, पारसी, बुद्धिस्ट, सारे धर्म जो है यहाँ पे हैं और सारे धर्म के लोग हैं और सभी धर्मों का यहाँ फेस्टिवल मनाया जाता है। जैसे यहाँ फेस्टिवल्स ऑफ इंडिया लिखा हुआ है, तो बहुत सारे फेस्टिवल जो है हमारे धर्मों से रिलेट करते हैं और कई सारे फेस्टिवल जो है वो हार्वेस्ट फेस्टिवल है, फसल उगने पर उन फेस्टिवल्स को मनाया जाता है। जैसे पोंगल हो गया, ओनम हो गया, बिहू ये असम का है, बैसाखी ये पंजाब का है। इस तरह का कई सारे फेस्टिवल हैं, जैसे रक्षाबंधन, दशहरा, होली, दिवाली, ये सब धार्मिक त्यौहार कहा जाता है। इस प्रकार से हम लोग बेसिकली तीन तरह के त्यौहार मनाते हैं, एक धार्मिक हो गया, एक हार्वेस्ट हार्वेस्ट फेस्टिवल हो गया और तीसरा जो है नेशनल फेस्टिवल, जिसको इंडिपेंडेंस डे हो गया, रिपब्लिक डे हो गया, इस तरह का महात्मा गांधी की जयंती हो गया, इस तरह का तीन तरह का त्यौहार हम लोग मनाते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है कि अवंतिका जो है वो अपने दोस्त अली के यहाँ जाती है, उन लोग ईद मनाते हैं। और अलग-अलग जो लोग हैं, जैसे हिंदू लोग हैं तो हिंदी फेस्ट, हिंदू फेस्टिवल को मनाते हैं, मुस्लिम लोग हैं हिंदू मुस्लिम फेस्टिवल को मनाता है, मतलब जो भी जिस धर्म से रिलेटेड है वो उस त्यौहार को मनाता है। यहाँ पे मनदीप जो है वो एक पंजाबी है तो वो सिख है, वो गुरु पर्व को मनाता है। उसके बाद 25 दिसंबर जो क्रिश्चियन लोग हैं वो क्रिसमस को 25 दिसंबर को क्रिसमस होता है उसको मनाता है। जैसे कि जॉन दिया हुआ है यहाँ पे, बिल्डिंग में जॉन रहता है तो वो क्रिसमस को मनाता है। उसके बाद होली फेस्टिवल, ये जो जितने भी हिंदू पीपल हैं इसको मनाते हैं। और इस तरह का कई सारा रिलीजियस फेस्टिवल है जो सभी लोग मनाते हैं। और लैंग्वेज के बारे में दिया हुआ है, डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज लोग बोलते हैं जो जहाँ से रिलेट करते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक लाइन दिया हुआ है, undoubtedly India is the best example of unity in diversity. तो भारत जो है सबसे अच्छा उदाहरण है अनेकता में एक एकता यहाँ बनाए रखने का जो देश है, ये सबसे अच्छा उदाहरण है। इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, यहाँ पे लोग जो है डिफरेंट डिफरेंट काम करते हैं। तो यहाँ बेसिकली तीन तरह के वर्क को दिखाया गया है। फर्स्ट में दिखाया गया है एग्रीकल्चर हो गया, डाइटरी प्रोडक्ट हो गया, फिशिंग, फॉरेस्ट्री हो गया। तो इसको बोला जाता है, इसको यहाँ पे दिया हुआ है प्राइमरी एक्टिविटीज़। प्राइमरी एक्टिविटी में लोग डायरेक्ट जो है जिस फसल को उगाते हैं उसको बेच के जो उनको डायरेक्ट पैसा मिल जाता है, इस तरह से हो गया। और दूसरा नंबर में हो गया सेकेंडरी एक्टिविटी में क्या होता है, उस प्रोडक्ट को जो प्राइमरी प्रोडक्ट होता है उसको इन लोग ले लेते हैं और उससे कुछ दूसरा चीज़ बनाया जाता है। जैसे गन्ना को जो है ले लिया और उससे चीनी बनाया गया, उन लोग अपने इंडस्ट्री का यूज़ करते हैं, इन लोग मैन्युफैक्चरर होते हैं, गुड्स तैयार करते हैं। तो इस तरह से ये सेकेंडरी एक्टिविटीज़ में आ गया। और उसके बाद जो है कुछ लोग प्रोफेशनल लोग होते हैं जो इन सारे जो गुड्स होता है उसको और ट्रांसपोर्ट करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, लोगों को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने की फैसिलिटी देते हैं, इस तरह का कार्य करते हैं। तो ये तीनों जो है बैकबोन ऑफ our economy, हमारे अर्थव्यवस्था का ये तीनों बैकबोन है। इसी के द्वारा जो है हमारे देश की अर्थव्यवस्था टिका हुआ रहता है। उसके बाद यहाँ दिया हुआ है नीड फॉर Diversity, ये विविधता की क्यों आवश्यकता है इंडिया को। तो इंडिया जो है एक कलरफुल देश है। यहाँ पे जैसे बतलाया जा रहा है अगर सभी लोग सेम हो, सभी लोग एक तरह की सोचे, सभी लोग एक जैसा रहें, एक ही बोली बोले, तो वो फिर कलरफुल नहीं लगेगा। Will it be colourful living? क्या यह जो है एक रंगीन जीवन व्यवस्था हो सकता है? नो, not at all, नहीं हो सकता, अच्छा नहीं लगेगा हम लोगों को। तो इसीलिए जो है Diversity हम लोगों के लिए, इंडिया के लिए खासकर बहुत ज़रूरी है। अदर देशों में इस तरह की व्यवस्था नहीं है, लेकिन हमारा देश ऐसा है, यहाँ पे हर तरह का कलर, हर तरह का लोग, हर तरह का विचार, हर तरह का धर्म इस तरह से यहाँ पे आप लोगों को दिखाई देगा। इस तरह का एग्जाम्पल आप अपने स्कूल में देख सकते हैं, जैसे कि कई सारे बच्चे जो होते हैं पढ़ने में कुछ तेज़ होते हैं, कुछ खेलने में तेज़ होते हैं, कुछ जो दूसरे चीज़ों में प्राइज लेते हैं, कुछ पेंटिंग में तेज़ होते हैं। तो जब क्लास में Diversity रहता है तो हमारे देश में Diversity क्यों नहीं? हर जगह Diversity होना अनिवार्य है, वही एक कलरफुल लाइफ देता है। वरना एक ही चीज़ आप सोचिए कि एक ही तरह का खाना आप रोज़ खाते हो तो आपको अच्छा नहीं लग सकता है। तो इसी तरह से यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है कि एक ही तरह का चीज़ें हम लोगों के लिए इंटरेस्टिंग नहीं होता है, इंटरेस्टिंग नहीं होता है। सभी लोग अलग-अलग तरह के काम करते हैं, कुछ मैसन होते हैं, कुछ कारपेंटर होते हैं, प्लम्बर होते हैं, इलेक्ट्रिशियन होते हैं। ये सारे मिलकर जो है, ये सारे मिलकर किसी एक चीज़ को कंप्लीट करेंगे। अगर सिर्फ मैसन हो, दीवार उठा दिया तो और छत ढलाई कर दिया तो कम्प्लीटली वो घर नहीं कहलाएगा। अब उसमें कारपेंटर वहाँ पे लकड़ियों का जो भी काम है उसको करेंगे, प्लम्बर जो है वहाँ पे जितना काम है उसको करेंगे, इलेक्ट्रिशियन जो है, वो सारे मिलकर एक चीज़ को सजाते हैं। इसी तरह से सभी का अपना अपना अहम रोल है, उन लोगों के बगैर कोई भी चीज़ कंप्लीट नहीं हो सकता। तो इस तरह से ये चीज़ जो है हम लोग को अपने कल्चर में दिखाई देता है। और डिवाइड एंड रूल, ब्रिटिश का रूल था, उन लोगों का नियम था कि फूट डालो और शासन करो, लेकिन इस विचार को हमारे लोगों ने, हमारे हिंदुस्तानी वीरों ने इसको बदल कर रख दिया। हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने इस विचार को बदल दिया। उन लोगों ने इस बात को प्रूव कर दिया कि विविधता में भी एकता हो सकता है। और उन लोग विविध मतलब अलग-अलग लोग रहते हुए भी, अलग-अलग धर्मों के लोग रहते हुए भी हमारे देश के लिए लड़े और हमारे देश को आज़ाद किए। तो हमारे देश में यहाँ पे 22 लैंग्वेजेस को रिकॉग्नाइज़ किया गया, मान्यता प्राप्त है। हमारा जो संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन, इस इतने सारे लैंग्वेज को, 22 लैंग्वेज को मान्यता दिया हुआ है। तो जिसमें से यहाँ पे हिंदी भी इसके अंदर ही आता है। तो हिंदी को अभी तक जो है राष्ट्रभाषा होने का कंप्लीट मान्यता नहीं मिला है। इससे संबंधित कई जो है विरोध उठते रहे हैं, इसलिए अभी तक जो है कॉन्स्टिट्यूशन में इस बात की, इस बात की प्रमाण नहीं मिलता, मतलब उसमें कंप्लीट कंफर्म नहीं हुआ है कि हिंदी हमारा राष्ट्रभाषा है, लेकिन फिर भी अब बहुत सारे लोग इसको मानते हैं। तो सभी भाषाएँ अपने आप में महत्वपूर्ण हैं और सभी भाषाओं में बहुत सारे लिटरेचर भी लिखे गए हैं जो बहुत ही उपयुक्त है हम लोगों के लिए।
Historical factor that influence the diversity of the region. तो ऐतिहासिक चीज़ें भी हमारे देश को कई बार प्रभावित किया है। हमारे देश को एक एकता सूत्र पर बांधने के लिए उस समय बहुत सारे राजा रहते थे और एक पूरे राइज, देश पे राज किया करते थे। उस समय बहुत सारे विदेशी लोग भी आए और यहाँ पे आके शासन किए। बहुत सारे लोग जो है ट्रेड एंड कल्चर अपने व्यापार को लेकर आए और अपने साथ कल्चर भी लेकर आए, अपना जो है संस्कृति को लेकर आए। और यहाँ के लोग जो है, कई विदेशी लोग इंडिया में आए और जैसे कि यहाँ पे बतलाया गया है चाइना से, एक चाइना से आया हुआ था जो पहले चैप्टर में हम लोग पढ़ चुके हैं, फाहियान और व्यांगसांग चाइना से आए थे इन लोग। और इन लोग बुद्ध धर्म, बौद्ध धर्म को उसके बारे में जानने के लिए आए थे, उसको रिसर्च करने के लिए आए थे। और इसके बाद दिया हुआ है कि गुप्ता पीरियड में रोमन्स लोग आए थे इंडिया में। उसके बाद तो अंग्रेज़ लोग जब आए थे तो उन, उन लोगों ने पूरे देश पे राज किया और यहाँ पे उन लोगों ने अपने धर्म को फैलाने का प्रयास किया। सबसे पहले जो है एस टी थॉमस नाम का एक व्यक्ति केरला में आया था और उसने संतावन ईस्वी में उसने क्रिश्चियनिटी मतलब ईसाई धर्म को यहाँ पे लोगों के सामने रखा और बतलाया, इसके बारे में बतलाया अपने धर्म के बारे में। तो लोग नए नए धर्म से प्रभावित हुए, पता चला और कई सारे लोग जो है उस धर्म को मानने भी लगे। इस तरह से आगे और दिया हुआ है ज्योग्राफिकल फीचर्स। तो ज्योग्राफिकल फीचर किस तरह से हमारे देश को प्रभावित करता है, तो जहाँ पे अलग-अलग जगह है, कई सारा जगह, कई सारे स्टेट में हमारा देश जो बंटा हुआ है, तो हर स्टेट का लोगों का वहाँ के अनुकूलता के अनुसार वे कपड़े पहनते हैं, भोजन करते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे बतलाया गया है कि कश्मीर में, कश्मीर में लोग फिरन्स का यूज़ करते हैं, तो वहाँ पे ज़्यादा ठंड रहता है, तो इसलिए इस तरह का, जो पहनावा है अपनाते हैं। उसके बाद धोती स्टाइल कॉल्ड लैंग वाली धोती, तो इस तरह का जहाँ पे धोती चलता है फिशर वोमेन, तो वहाँ पे उन लोग इस तरह का पहनना पसंद करते हैं, वहाँ का कल्चर वहाँ पे है। तो इसलिए ये Diversity जो है हमारा कल्चर भौगोलिक स्थिति पे भी डिपेंड करता है। इसके बाद factors of promote unity in India, geographical कारक हमारे इंडिया पे किस तरह से एक यूनिटी बनाए हुए रखता है। यूनिटी, ज्योग्राफिकल यूनिटी यहाँ पे बतला रहा है कि यहाँ पे क्लाइमेट जो है और रीजन, डिफरेंट रीजन है, अलग-अलग जगह होने के बावजूद भी ये एक यूनिटी बनाए रखता है। इंडिया हैज़ कंटिन्यूस हिस्ट्री, और इसका हिस्ट्री जो है लंबा हिस्ट्री रहा है। यहाँ पे बहुत सारे राजाओं ने इस देश पे शासन किया है और ये काफ़ी बड़ा देश है, इसीलिए हमेशा यह ऐसा हुआ है कि जब भी कोई राजा रहा है तो पूरे देश पे कंट्रोल किया है, बहुत कम राजा ऐसा रहा है। जैसे कि यहाँ पे अशोका हो गया, समुद्रगुप्त, अलाउद्दीन खिलजी, ये सारे लोग जो है नॉर्थन इंडिया के जितने पार्ट हैं, most of part northern India के इन लोगों ने अपने अंदर इस पर रूल किया है। इसके बाद ब्रिटिश जो आए हुए थे वो तो पूरा इंडिया पे ही रूल कर रहे थे।
हमारे देश की एकता किन किन चीज़ों से दिखाई पड़ता है, यहाँ पे बतलाया गया है कि हमारा जो नेशनल एंथम है वो हमारे देश की एकता को दिखाता है, जिसको रविंद्रनाथ टैगोर ने नेशनल एंथम को लिखा है, जिसको हम लोग गुरुदेव के नाम से भी जानते हैं। It is a true expression of the unity of India. इसमें, इस नेशनल एंथम में पूरे देश की यूनिटी को बहुत ही व्यवस्थित ढंग से दिखाया गया है, इसीलिए इसको नेशनल एंथम के रूप में चयनित किया गया है। और इसके बाद नेशनल सॉन्ग वंदे मातरम, जो कि बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखा गया है। और हमारा जो है ये ट्री कलर तिरंगा, जिसमें तीन कलर है, सैफरॉन जो कि सेक्रीफाइस, बलिदान और साहस के प्रतीक है, और वाइट कलर जो है वो ट्रूथ, सच्चाई और शांति का प्रतीक है, और सबसे नीचे में ग्रीन कलर जो है वो हमारे देश की प्रॉस्पेरिटी, प्रॉस्पेरिटी मतलब समृद्धि को दिखाता है कि हमारा देश किसी भी तरह से कमज़ोर नहीं है, हमारा देश किसी भी तरह से गरीब नहीं है। इस तरह से। और नेशनल एम्बलम जो है ये हमारे देश का चिन्ह के रूप में, प्रतीक के रूप में ये दिया जाता है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन 26 जनवरी 1950 को हमारे देश में अप्लाई हुआ, लागू हुआ, और इसके द्वारा ही हमारे देश का शासन चलता है, कोई भी इससे बड़ा नहीं है। तो हम लोगों ने फ्रीडम जो पाया, हम लोगों ने जो आज़ादी पाई, तो हम लोग एक यूनिटी के तहत हम लोग एक एकता को बना सके, इसीलिए हम लोग आज़ाद हो सके। इसमें सभी लोग थे, हिंदू, मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियन, सभी लोग मिलकर अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़े, क्योंकि ब्रिटिश राज को वो लोग पसंद नहीं करते थे और ब्रिटिश राज उन लोगों पे जुल्म किया करते थे, इसीलिए उन लोगों को एक साथ मिलकर ख़त्म कर दिए। हमारे देश में जो प्रॉस्पेरिटी बना हुआ है, हमारे देश में जो एकता बना हुआ है, तो सारे जगहों का अपना अपना महत्व है। जैसे कि उत्तर प्रदेश यहाँ बतला रहा है कि शुगर बॉल, मतलब सबसे ज़्यादा शुगर वहाँ पे उगता है, चीनी उगता है। Maharashtra well known for cotton, West Bengal for jute. Maharashtra में सबसे ज़्यादा कॉटन उगता है, बंगाल में जूट उगता है, और झारखंड जो है उसमें मिनरल्स पाया जाता है। इस तरह से सभी जगह जो है अपने आप में महत्वपूर्ण है और अपने देश को एक यूनिटी प्रदान करता है, अपने देश को एक प्रॉस्पेरिटी प्रदान करता है। There is underlying culture unity which binds people of India. ये सारे कल्चर जो है हमारे देश के सभी लोगों को एक सूत्र में बांध कर रखता है। और हमारे जो रिलीजियस बुक है, बहुत सारे बड़े-बड़े ग्रंथ जो है, सेक्रेड नदियां हैं, टेम्पल्स, मॉस्क्यू, चर्च एंड गुरुद्वारा, ये सारी चीज़ें इतने पवित्र हैं, इतने सेक्रेड हैं कि सभी के द्वारा जो है ये प्रशंसनीय है और ये सारी चीज़ें हमारे देश को एक सूत्र में बांध कर रखता है। तो यहाँ पे यह चैप्टर लगभग इसका जो बेसिक चीज़ें हैं वो उन चीज़ों के बारे में बतला चुका हूँ। अब मैं यहाँ पे देखता हूँ कि क्या इसमें शॉर्ट क्वेश्चन दिया हुआ है। तो यहाँ पे इसमें फर्स्ट इसका शॉर्ट क्वेश्चन यहाँ पे टिक लगाने के लिए दिया गया है, एमसीक्यू जिसको बोला जाता है। तो इसमें हिंदी वर्सन और इंग्लिश वर्सन सेम रहता है, तो आप मैं इसको जो लगा देता हूँ उसको हिंदी वर्सन में आप लगा सकते हैं। तो ये टिक लगाते हैं इसको।
फर्स्ट में दिया हुआ Pongal is an important festival of, Pongal कहाँ मनाया जाता है? तो पोंगल मनाया जाता है तमिलनाडु में। इसको टिक लगा देते हैं, यहाँ पे टिक लग जाओ, हाँ यहाँ पे हो गया। मॉस्क्यू इज ए, मॉस्क्यू मतलब होता है मस्जिद, तो मस्जिद में कौन पूजा करने के लिए जाते हैं? मुस्लिम प्लेस ऑफ वर्शिप। तो मुस्लिम लोग वहाँ पे अपना नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं, पूजा करने के लिए जाते हैं, जो भी है, तो ये मुस्लिम प्लेस हो जाएगा। तो यहाँ पे इसको टिक लगा लेते हैं। उसके बाद आवर कॉन्स्टिट्यूशन रिकॉग्नाइज, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन संविधान के द्वारा कितने लैंग्वेज को रिकॉग्नाइज किया गया है? तो यहाँ पे 22 हम लोग पढ़ चुके हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा 22। तो यहाँ टिक लगा लेते हैं। Our national song Vande Mataram, Vande Mataram किसके द्वारा लिखा गया है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखा गया है। यहाँ पे टिक लगा लेते हैं। 5 नंबर में यहाँ पे बतलाया है Christianity was introduced in India Kerala by, तो किसके द्वारा क्रिश्चियन धर्म को लाया गया था? तो एस टी थॉमस के द्वारा लाया गया था। इसको टिक लगा लेते हैं, यहाँ पे हो जाएगा। ट्रू फॉल्स यहाँ दिया हुआ है, unity in diversity means the people of different faith, custom and opinions live as one. विविधता में एकता, अलग-अलग लोगों के द्वारा विश्वास, अपने कस्टम, अपने रीति रिवाज सभी मानते हुए एक जगह रहना ही अनेकता में एकता कहलाता है। तो ये सही है, इसको लगा लेते हैं सही, ट्रू लगा, ट्रू लगेगा। तो यहाँ पे ये हो गया ट्रू। उसके बाद India is known as land of the festival, यहाँ पे बहुत सारे फेस्टिवल मनाए जाते हैं, इसीलिए इंडिया को लैंड ऑफ फेस्टिवल कहा जाता है। उसके बाद Hindi is only national language of India, तो ये नहीं, मान्यता प्राप्त नहीं है, मैं आपको चैप्टर में पहले बतला चुका हूँ, इसीलिए ये फॉल्स हो जाएगा। कई सारे लैंग्वेज यहाँ पे हैं और किसी तरह से कंफर्म नहीं हुआ कि नेशनल लैंग्वेज यही है, बहुत सारे लोग मानते हैं। British practice the policy of divide and rule, तो ब्रिटिश इस रूल्स को, अ, प्रैक्टिस मतलब उन लोग जो है मानते थे और इसी पे कार्य करते थे, तो सही है, लेकिन उन लोगों की सोच रही नहीं। उसके बाद यहाँ पे Keralites eats wheat as a major component of their food, तो यहाँ पे ये 5 नंबर सही नहीं है, क्योंकि वो, अ, समुद्र तट पे बसा हुआ है केरला, तो वहाँ पे वीट जो है गेहूँ, गेहूँ सबसे ज़्यादा पंजाब में उगता है, इसीलिए ये फॉल्स हो जाएगा। वहाँ पे इस तरह का खाना पसंद लोग नहीं करते हैं, ये फॉल्स हो गया। और the geographical condition do not affect the life style of people, तो ये सही नहीं है, ये फॉल्स हो जाएगा, ये फॉल्स हो गया, कंप्लीट हो गया। शॉर्ट क्वेश्चन आंसर मैं आप लोगों को दे देता हूँ यहाँ पे। इसका आंसर जो है आप लोगों को स्क्रीन पे लिखा हुआ आ जाएगा, वैसे मैं बतला भी दे रहा हूँ। Name any four famous food of India, Bharat के 4 प्रसिद्ध भोजन व्यंजन के नाम लिखना है, तो आप इसमें लिख सकते हैं 4 famous food of India, litti chokha, idli, dosa and bhelpuri. ये हो गया। What is the common dress of women in Punjab, Punjab के महिलाएँ कौन से सबसे सामान्य ड्रेस पहनती है, तो इसमें हो गया salwar, kameez and dupatta. What is the significance of the three colour in our national flag. तो इसका तीन कलर के बारे में बतला, बतलाने के लिए कहा गया है कि वो जो है किस चीज़ों को दर्शाते हैं। तो इसका आंसर थोड़ा सा लंबा होगा, आपको स्क्रीन पे मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है name the national festival of India. National festival तीन ही नेशनल फेस्टिवल है। इंडिपेंडेंस डे 15 अगस्त को मनाया जाता है, रिपब्लिक डे 26 जनवरी को मनाया जाता है और महात्मा गांधी का बर्थडे हो गया तो वो जो है 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। How many languages are recognised by the constitution of India, तो 22 लैंग्वेजेस हम लोग पढ़ चुके हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा 22 लैंग्वेजेस। और यहाँ पे 4 नंबर में मैच द फॉलोइंग मैच करने के लिए दिया गया है, तो यहाँ पे बहुत आसानी से आप लोग मैच कर सकते हैं। यहाँ पे बैसाखी हम लोग बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं, बैसाखी जो है पंजाब में मनाया जाता है। तो यहाँ पे बैसाखी कहाँ है, चीफ फेस्टिवल असम पंजाब यहाँ पे दिया हुआ है, तो इसको मिला लेते हैं। यहाँ से बी नंबर में जाएगा ये, ये चला गया। उसके बाद जो है बिहू, तो बिहू असम में मनाया जाता है। असम कहाँ है, यहाँ है। चीफ फेस्टिवल ऑफ, तो ये सब हार्वेस्ट फेस्टिवल है। अब चैप्टर को डीपली जरूर पढ़ें। पीपुल ऑफ रूरल इंडिया, तो रूरल इंडिया मतलब ग्रामीण क्षेत्र की बात कर रहा है, तो agriculture and dairy dairy products, तो यही हो जाएगा यहाँ से डी नंबर। उसके बाद तिब्बत, तिब्बत के लोग क्या करते हैं, बुद्धिज्म को, बौद्ध धर्म को मानते हैं, वहाँ पे बौद्ध धर्म काफ़ी फैला हुआ है। उसके बाद यहाँ पे कन्नड़ एक लैंग्वेज है, तो ये लैंग्वेज कहाँ पे बोला जाता है, तो कर्नाटका में बोला जाता है, इसको यहाँ पे मैच कर देते हैं। तमिल, तमिल भाषा तमिलनाडु में बोला जाता है, सिंपल सा है, तो इसको यहाँ मैच कर देते हैं। ये कंप्लीट हो गया। इसके आगे का क्वेश्चन जो है हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे कंप्लीट करेंगे। तो अगर आप लोगों को हेल्पफुल होता है हमारा ये वीडियो, तो आप लोग हमारे वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल पे बने रहिए। आप लोगों से मुझे आ, हिंदी वर्जन का बुक्स की आवश्यकता पड़ता है, तो आप लोग जितना मदद करेंगे उस तरह से मैं आप लोगों के लिए वर्क करता जाऊंगा और कोशिश करूंगा कि जल्दी जल्दी ये कंप्लीट हो जाए। नेक्स्ट सोल्यूशन के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलेंगे।